पोलिंग बूथ पे से पर्चियां फाड़े जा रहे हैं, वो थोड़ा में डंडे मार रहे हैं, जाने नहीं दे रहे, पुलिस को तो कहा रहे हैं कि चलो जाओ घर को, और पर्ची फाड़े दे रहे हैं पुलिस आदमी।
तो किसी ने निकाल दिया। आईडी ली मांगी, आईडी दिखाई हमने, और पर्ची हमारी लेके फाड़ के उन्होंने फेंक दी, बोले चलो जाओ घर को।
कहते हैं चुनाव में साम दाम दंड भेद सब कुछ आजमाया जाता है, लेकिन वोटिंग के दिन आखिर कौन सा साम दाम दंड भेद चलता है ये तो अब खुलकर सामने आ रहा है। दरअसल उत्तर प्रदेश में जो निष्पक्ष वोटिंग हो रही है वो कितनी निष्पक्ष है इसका अब खुलासा तो एक के बाद होता जा रहा है। कहीं ईवीएम में धांधली है तो कहीं सीधा सीधा अब मतदान केंद्रों पर झड़प की खबरें सामने आ रही हैं और ये आरोप समाजवादी पार्टी की तरफ से लगाया जा रहा है कि अब मतदान केंद्रों के बाहर पोलिंग बूथ पर सीधा सीधा झगड़े हो रहे हैं। जब कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा है BJP को, तब वो सीधा सीधा अब लोगों को मैनिपुलेट करने के साथ साथ हिंसा पर उतारू हो गए हैं। ये आरोप समाजवादी पार्टी की तरफ से लगाया जा रहा है। दरअसल रामपुर में सुबह से ही जो मतदान शुरू हुआ है उसके अलग-अलग मोड नजर आ रहे हैं, अलग-अलग रुझान सामने आ रहे हैं। लेकिन आपको बता दें कि 11 बजे तक 11.3% की जो वोटिंग है वो हो चुकी है, जो ये बता रही है कि लोग कितना ज्यादा अब यहाँ पर मतदान कर रहे हैं। मतदान केंद्रों पर एक के बाद एक ऐसी घटनाएं हो रही हैं जिससे ये साफ नजर आ रहा है कि जो ईवीएम को लेकर के सवाल उठाए गए थे उनमें कितनी ज्यादा सच्चाई है। लेकिन एक तरफ आपको बता दें ईवीएम की बात चल रही है तो दूसरी तरफ अब झगड़े भी शुरू हो गए हैं, झगड़ों की बातें भी अब होने लगी हैं। दरअसल आपको बता दें कि समाजवादी पार्टी की तरफ से यह आरोप लगाया गया है कि मतदान केंद्रों पर जो मतदाताओं को प्रभावित करने के लिए और वोटिंग को कम करने के लिए जो काम किया जा रहा है, जो हथकंडे अपनाए जा रहे हैं, उनमें से एक हिंसा का भी है। अब ये पूरी खबर क्या है वो भी हम आपको बताएंगे, लेकिन पहले आपको बता देते हैं कि जैसे ही पहला वोट डालने के लिए कोई अंदर जाता है वैसे ही ईवीएम जो है वो खराब हो जाती है। जी, ये हाल है उत्तर प्रदेश का। 10 मिनट के बाद जाकर के वोट पड़ता है और उसके बाद वहां पर ईवीएम बदल दी जाती है और ईवीएम बदलने के बाद फिर से वही खेल शुरू हो जाता है कि फिर ईवीएम खराब हो जाती है। आपको बता दें कि 10 मिनट के अंदर फौरन ईवीएम बदल तो दी गई, लेकिन उसके बाद ईवीएम फिर दोबारा खराब हो गई, जो मामला अब काफी ज्यादा तूल पकड़ रहा है। और ये मामला है बूथ संख्या दो सौ उनसठ का। रामपुर में वोटिंग के दौरान आपको बता दें शौकत अली मार्ग पर स्थित पोलिंग बूथ पर सपाइयों के दफ्तर पर तोड़फोड़ भी कर दी गई है और ये आरोप समाजवादी पार्टी की तरफ से लगाया गया है। सपा कार्यकर्ताओं ने भाजपाइयों पर पोलिंग बूथ के बाहर तोड़फोड़ का आरोप लगाया है और कहा है कि BJP के लोग मतदान को प्रभावित करने की कोशिश कर रहे हैं। प्रशासन के अफसरों से समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने शिकायत की, लेकिन कोई कार्रवाई ना होती देख हंगामा शुरू हो गया है।
उन्होंने प्रदर्शन शुरू कर दिया कि आखिर शिकायत जब की गई है तो उसकी सुनवाई क्यों नहीं हो रही है और अगर आप हमारी सुनवाई नहीं करेंगे तो हम कहाँ जाएंगे। समाजवादी कार्य, समाजवादी पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं उनका आरोप है कि वो शौकत अली मार्ग पर बने मतदान केंद्र के बाहर अपना जो है बिस्तर लगा रहे थे, जिसे भाजपा कार्यकर्ताओं ने नहीं लगाने दिया और तोड़फोड़ कर दी। बिस्तर से यहाँ मतलब ये है कि ये मामला रात के वक्त का बताया जा रहा है, जहां पर रात में रुकने के लिए यानी जो निगरानी ईवीएम पर की जा रही है उसको लेकर के अपना चौकन्ना होकर के समाजवादी पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं उनकी तरफ से बिस्तर विस्तर लगाया जा रहा था, लेकिन भाजपा के लोगों ने ऐसा नहीं करने दिया। पूर्व केंद्रीय मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी ने अपनी पत्नी सीमा नकवी के साथ अपने आवास के पास ही प्रशिक्षण संस्थान दनियापुर में वोट डालकर मीडिया से भी बातचीत की है। लेकिन अब जब ये लड़ाई का मामला सामने आया है, झड़प का मामला सामने आया है, वो अब हर कोई डिस्कस कर रहा है और इस पर चुनाव आयोग से भी एक्शन लेने की बात कही जा रही है कि आखिर इतने मामले होने के बावजूद भी इलेक्शन कमीशन इस तरफ ध्यान क्यों नहीं दे रहा है। सबसे ज्यादा जो इस वक्त फोकस है वो उत्तर प्रदेश और गुजरात में जो वोटिंग चल रही है उस पर है, लेकिन फिर भी ऐसी ऐसी घटनाएं सामने आ रही हैं जिसके बाद फौरन ही इलेक्शन कमीशन को एक्शन लेना चाहिए और इस पूरे मामले में संज्ञान लेते हुए कोई ठोस कार्रवाई करनी चाहिए, लेकिन फिर भी एक भी कार्रवाई होती हुई नजर नहीं आ रही है। अब आपको हम वो ट्वीट दिखा देते हैं जिसमें यह आरोप लगाया गया है कि इस पूरे मामले में किस तरीके से लड़ाई झगड़ा हो रहा है और कुर्सियां तक तोड़ दी गई हैं। बोलता उत्तर प्रदेश की तरफ से ट्वीट किया गया है, लिखा है, रामपुर सपा के चुनावी बस्ते को लूट ले गए कुछ लोग, प्रशासन ने अनसुना कर दिया। जो मैंने अभी आपको बताया कि जो आरोप लगाया गया है कि बिस्तर जो है उसको उठाकर लेके गए और लगाने भी नहीं दिया गया, उसी को लेकर समाजवादी पार्टी का जो आरोप है वो ये है कि प्रशासन उनकी सुनवाई नहीं कर रहा है। अब समाजवादी पार्टी का जो ट्वीट है वो आपकी स्क्रीन पर है, इसमें भी वीडियो शेयर किया गया है। लिखा गया है, आम जनता को प्रताड़ित कर रही है भाजपाई पुलिस, रामपुर में वोट डालने गए युवक को पुलिस ने बेरहमी से पीटा, शर्मनाक मामले का संज्ञान ले चुनाव आयोग, आरोपी पुलिसकर्मियों को तुरंत सस्पेंड किया जाए। और इसमें वही पूरा वीडियो है और लोगों का ओपिनियन भी है कि लोग किस तरीके से बता रहे हैं कि आप देखिए कैसे BJP के जो लोग हैं और पुलिस प्रशासन जो BJP के एजेंटों का काम कर रही है, बिल्कुल वो आम जनता को कैसे प्रताड़ित कर रहे हैं। आम जनता वोट डालने के लिए जा रही है तो उनको कैसे पीटा जा रहा है, उनको कैसे मारा जा रहा है, वहां से भगा दिया जा रहा है कि आप वोट नहीं डाल सकते हैं।
और ये एक नहीं कई लोगों की तरफ से आरोप लगाया जा रहा है। एक तो समाजवादी पार्टी उनकी तरफ से आरोप लगाया जा रहा है, वहीं दूसरी तरफ सोशल मीडिया पर जो आम नागरिक है उनकी तरफ से भी ये सवाल उठाया जा रहा है कि आखिर ये जो मनमानी है वो चुनाव में भी क्यों हो रही है, वोटिंग के दिन भी इस तरीके की खबरें निकलकर सामने क्यों आ रही हैं। वहीं आपको बता दें कि दैनिक भास्कर की तरफ से भी इस पूरी खबर को दिखाया गया है। लिखा है कि सपाइयों के बिस्तर पर तोड़फोड़ के बाद झड़प, BJP कार्यकर्ताओं पर आरोप। और ये आरोप समाजवादी पार्टी की तरफ से लगाया। मैं बार-बार आपको बता रही हूं, जिसमें हम अपनी तरफ से कुछ भी नहीं बता रहे हैं, लेकिन जो खबर सामने निकल कर आ रही है उसमें यही है कि BJP की तरफ से हर एक वो कोशिश की जा रही है जिससे चुनाव को, वोटिंग को, लोगों को प्रभावित किया जा सके और कम से कम वोटिंग हो। लेकिन सांप्रदायिकता को लेकर जब मुख्तार जो है उनसे सवाल पूछा गया तो उन्होंने किस तरीके से इस पूरे मामले में जवाब दिया है वो भी आपको बता देते हैं। उन्होंने कहा है कि वोट जो है वो सांप्रदायिक इजारत थी, उसकी जगह अब्दुल के समावेशी विकास की इबारत वो साफ नजर आ रही है। चाहे वो अमर हो, अकबर हो या फिर एंथोनी, समावेशी विकास का हिस्सेदार बन रहा है। आज सभी लोग विकास को लेकर वोट कर रहे हैं और जो उनके मेन मुद्दे हैं उनको लेकर वोट कर रहे हैं, जो दिखाया जा रहा है उस पर वोट नहीं कर रहे हैं। जब सुरक्षा को लेकर सवाल पूछा गया तो बताया गया कि जब हारने लगते हैं तो वो ईवीएम पर सवाल उठाते हैं, जनता से बड़ा कोई जागीरदार नहीं होता है। आपको बता दें कि जिस तरीके से आज लोकतंत्र का जो पर्व है वो मनाया जा रहा है, यानी चुनाव हो रहा है, और सबसे बड़ा पर्व अगर लोकतंत्र की बात की जाए तो यही होता है कि जब निकलकर घर से लोग वोट डालने जाते हैं और अपने वोट का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन फिर भी उनके वोट को किस तरीके से प्रभावित करने की कोशिश की जाती है वो आप लोगों के सामने है। लेकिन आपको बता दें कि जिस तरीके से अभी ये पहला आरोप नहीं है कि इस तरह से तोड़फोड़ की गई है। जब गुजरात में अभी चुनाव चल रहा है तो उसमें भी ऐसी ही खबरें निकलकर सामने आ रही हैं कि कहीं कांग्रेस के प्रत्याशियों को पीटा जा रहा है तो कहीं बाकी पार्टियों के प्रत्याशियों को पीटा जा रहा है, आम नागरिक है उनको भी प्रताड़ित किया जा रहा है। तो एक जगह से ये खबर नहीं है, इसलिए इस पर संज्ञान लेने की और ज्यादा जरूरत है। आपको बता दें अभी जो ताजा अपडेट जो है वो निकलकर सामने आ रही हैं, उसमें एक जो ट्वीट है वो आपको पढ़कर बता देते हैं। मनोज काका का है, इन्होंने एक ट्वीट किया है और एक वीडियो शेयर किया है जिसमें दो लोग हैं वो बोल रहे हैं और लिखा है, ये सुनिए योगी राज में कैसे मतदाताओं को पुलिस पर्ची फाड़कर मतदान करने से वंचित कर रही है। ये आरोप आम जनता की तरफ से लगाया जा रहा है। एक जो और ट्वीट है वो है समाजवादी पार्टी मीडिया सेल का, लिखते हैं चुनाव आयोग की गाइडलाइंस का उल्लंघन करके पुलिस प्रशासन मतदाताओं को मतदान करने से रोक रहा है।
इलेक्शन कमीशन सीईओ यूपी जब निष्पक्षता करनी ही नहीं है तो आप लोग निष्पक्ष चुनाव का ढोंग क्यों करते हैं? सीधा बोलिए ना कि आप भाजपा के एजेंट हैं और आप लोगों ने भाजपा को जुटाने का ठेका ले लिया है। और ये कहा गया है समाजवादी पार्टी का जो मीडिया सेल है उनकी तरफ से कि जब भैया आपको जो है एक ही तरफ का चुनाव करवाना है, सिर्फ और सिर्फ ढोंग ढिंढोरा जो आप पीटते रहते हैं कि निष्पक्ष चुनाव किया जा रहा है, निष्पक्ष किया जा रहा है, तो वो ढोंग और ढिंढोरा पीटने की जरूरत भी नहीं है और ढोंग करना बंद कर दीजिए। सिर्फ सीधा सीधा आप अनाउंस कर दीजिए कि BJP जीत गई है, बाकी लोगों का कोई अस्तित्व अब रह ही नहीं गया है। इस पूरी रिपोर्ट को लेकर आपकी राय क्या है कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। बाकी सारी लेटेस्ट अपडेट जो आएंगी वो हम आप तक जरूर पहुंचाते रहेंगे। तब तक के लिए Nation 360 के साथ लगातार बने रहिए। जय हिंद।